वे एक जैसे दिखते थे और उनका नाम भी एक ही था, लेकिन चित्रित दोनों कैदी अलग अलग लोग थे और उनके उल्लेखनीय मामले ने fingerprint पहचान के युग को लाने में मदद की। बाईं ओर के व्यक्ति का नाम Will West था और दाईं ओर के व्यक्ति का नाम William West था। इन दोनों को सौ साल पहले Kansas के Leavenworth Penitentiary में जेल की सजा सुनाई गई थी। 1903 में Will West के आगमन से जेल में रिकॉर्ड clerk को काफी भ्रम हुआ क्योंकि उन्हें विश्वास था कि उन्होंने दो साल पहले ही उस पर कार्रवाई कर दी थी। Clerk M.W. McClaughry ने Will West से पूछा कि क्या वह पहले कभी जेल गया था। वेस्ट ने कहा कि उसने ऐसा नहीं किया। इसके बाद McClaughry ने अपना Bertillon माप लेना शुरू किया, जिसका नाम फ्रांसीसी पुलिसकर्मी Alphonse Bertillon के नाम पर रखा गया था, जो लोगों की पहचान करने का सामान्य तरीका था और इसमें प्रमुख भौतिक विशेषताओं के आयामों को रिकॉर्ड करना शामिल था। McClaughry को अब भी यकीन था कि वह आदमी पहले ही जेल जा चुका था। उसने अपने फाइलिंग सिस्टम में उसका नाम देखा और उसे William West मिला, जो हर पहलू में तस्वीरों में Will West के समान दिखता था। उन्होंने वही Bertillon माप भी साझा किया, लेकिन Will West ने McClaughry से जोर देकर कहा कि यह वह नहीं है, यह मेरी तस्वीर है, लेकिन मुझे नहीं पता कि आपको ये कहाँ से मिली, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं यहाँ पहले कभी नहीं आया हूँ। McClaughry को आश्चर्य हुआ कि वह भी सही था। William West बिल्कुल अलग व्यक्ति था और उसे हत्या के आरोप में दो साल पहले जेल में भर्ती कराया गया था। इस मामले ने Bertillon पद्धति की खामियों को उजागर किया और अमेरिकी अधिकारियों द्वारा fingerprint की ओर रुख करने में ज़्यादा समय नहीं लगा। इसके प्रणेता स्कॉटलैंड यार्ड के सार्जेंट थे। जॉन के. फेरियर की मुलाकात 1904 में सेंट लुइस विश्व मेले में McClaughry से हुई, जब वह क्राउन ज्वेल्स की रखवाली कर रहे थे, जो दौरे पर थे। उन्होंने अमेरिकी जेल अधिकारी को बताया कि कैसे स्कॉटलैंड यार्ड पिछले तीन वर्षों से fingerprinting का उपयोग कर रहा था और इसकी सटीकता का प्रचार कर रहा था। McClaughry को बेच दिया गया था और तकनीक पर निर्देश दिए जाने के बाद उन्होंने इसे Leavenworth जेल में पेश किया। कुछ ही समय बाद अमेरिका का पहला राष्ट्रीय fingerprint भंडार स्थापित किया गया। उंगलियों के निशान का उपयोग अठारह में भारत के जंगीपुर में हुगली जिले के मुख्य magistrate sir William James Herschel के साथ शुरू हुआ, जिन्होंने स्थानीय लोगों से अपने व्यापारिक अनुबंधों पर अपनी हथेलियों से मुहर लगाने के लिए कहा। हालांकि, उन्होंने ये सोचकर ऐसा किया कि यह किसी को पहचानने का एक अच्छा तरीका होगा, इसलिए नहीं कि वह इसके पीछे के विज्ञान को जानते थे।